किस तरह का समर्पण हो तो बाबा नीम करोली कृपा बरसाते हैं। नमस्कार, मैं VINOD SHUKLA आपको लिए चलता हूं कई कई स्थानों पर, क्योंकि आज हम जिनकी बात करने जा रहे हैं महाराज जी के अनन्य भक्त जीवन बाबा उमादत्त शुक्ला। और कहां बैठे हैं? बैठे हैं फोर चर्च लाइन में। फोर चर्च लाइन में जो लॉन का भाग है वहाँ, अ, पेड़ पौधे पुष्प बहुत अच्छे हैं। जब मैं गया था तो मैंने आपको उसकी छत की स्थिति दिखाई थी, जहाँ लौकियाँ थीं। लौकी थी ना वहाँ पर, देखी थी आपने? हाँ, दे, जरूर देखी होंगी लाइव में। तो मित्रों, आज बैठे हैं, अपने अपने अनुभव सुना रहे हैं। मैंने एक अनुभव प्रोफेसर सुधीर मुखर्जी का सुनाया था, और आज जब भी भक्त मिलते हैं, आज भी मिलते हैं जब, तो उन यादों को ताज़ा करते हैं। देखिए, हम, अ, संजीव शर्मा जी से मिले थे दिल्ली में, है ना, नारायण स्वामी जी से, से मिले थे। मतलब जो रब्बू दादा की तो बाकायदा सीरीज हमने दी है, अ, अशोका दीदी से मिले थे। बहुत अनन्य भक्त ऐसे जिन्होंने महाराज जी का सानिध्य पाया, और जब मिलते हैं तो फिर उन्हीं की बात होती है। कपूर साहब से मिले, बहुत सारे नाम ऐसे, बिल्लू दादा से मिले, ये नाम जब हम नाम याद करते हैं ना तो आ जाते हैं। तो आज जीवन बाबा अपनी याद, अपने यादों की झरोखों से आज सुधीर दादा, उमादत्त शुक्ला अन्य लोग हैं, उनको एक कहानी सुना रहे हैं महाराज जी के। जीवन बाबा बताते हैं, ये वही जीवन बाबा है जो महाराज जी पे जूता लेके झपटे थे, पीते भी थे सब, मतलब कहते ना, छोड़ भलाई सब गुण थे, है ना, और अब भलाई भलाई है, समर्पण में आ गए। तो वो कहानी हमने आपको सुनाई है, आपको याद होगा। हल्द्वानी में इनकी माँ महाराज जी की भक्त थी, इनको पसंद नहीं था, ये शराब वराब पीते थे। फिर क्या हुआ था, वो चाहते थे कि महाराज जी को जो चाय पिलाएं और वो उसके पैसे जो हों वो हमको पीने को मिल जाएगा, नहीं ये सब लोग चाय पी जाते हैं, है ना। जब ये झपटे थे और फिर इनके महाराज जी के चरणों में गिर गए थे और फिर इनका जीवन उद्धार हुआ। मैंने आपको उनके इस संसार को अलविदा कहने से पहले दर्शन कराने का सौभाग्य हमें मिला था और मुझे दर्शन करने का सौभाग्य मिला। वही जीवन बाबा बैठे हैं सुधीर दादा के सानिध्य में, उमादत्त शुक्ला भी बैठे हैं और भक्त भी बैठे हैं और अपने अपने अनुभव सुना रहे हैं। और आज जीवन बाबा जिस अनुभव को सुना रहे हैं वो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। ये प्रसंग बस जो याद आ जाती है हम आपको सुना देते हैं।
जीवन बाबा कहते हैं कि महाराज जी के साथ आना जाना हुआ करता था। एक बार हुआ क्या कि एक नदी के किनारे हम लोग चल रहे थे, महाराज जी बैठ गए, बोले सुस्ता लें। महाराज जी सुस्ताने लगे और हमने क्या किया कि हम नदी में घुस गए और हमने स्नान करने लगे। अब स्नान करने के लिए कपड़े होने चाहिए, है कि नहीं है? और कपड़े तो वही धोती थी। तो हमने क्या किया कि हम जो लंगोटी बांधे थे वो लंगोटी बांधे थे और हमने वो धोती जो थी ना उसी पानी में धोई और फैला दी और फिर हम स्नान करते रहे। स्नान करके जब हम बाहर निकल के आए, क्यों तू नहा रहा है और मुझे बताया भी नहीं? महाराज जी ने जब मुझसे ऐसे कहा तो हमने भी कहा, बताने की क्या जरूरत है, आपको दिखाई नहीं पड़ता? महाराज जी हंसने लगे और बहुत जोर से हंसे। महाराज जी बोले, अब मैं भी नहाऊंगा, तू बैठ। अब मैं बैठ गया वहां। महाराज जी उठे और नदी में छलांग लगा दी, है ना। स्नान कर रहे हैं और काफी देर तक शरीर को मल मल के स्नान करते रहे। नदी से निकलकर उन्होंने भी अपनी धोती फैला दी और जब धोती मेरी भी सूख रही थी, मेरी तो सूखने पे आ गई, जब महाराज जी की दूसरी उनकी धोती आई तब वो जो है वो थोड़ा टाइम लगेगा। हम दोनों बातें करते रहे, कभी कहीं की कभी कहीं की, और बातें करते करते महाराज जी बोले, अरे यहीं बैठा रहेगा, चलेगा नहीं? और हम महाराज जी चलो। अपनी धोती पहनी दोनों लोगों ने और चल दिए। थोड़ा सा चले थे गांव में, गांव वाले मिल गए, अरे आइए महाराज जी, आइए महाराज जी। और वहां पर आए और आन एक लोगों के यहाँ बैठे, बैठ गए। तखत तखत सब जानते थे महाराज जी तखत पे बैठना पसंद करते हैं, तो महाराज जी तखत पे बैठे और लोग भी बैठ गए, हम भी वहीं बैठ गए। जलपान हुआ, चाय नाश्ता खाना पीना होके, और तब तक हो गई रात। तो जिनके यहाँ भोजन प्रसाद पाया था उन्होंने प्रथम मंजिल पर एक कमरे में लिटा दिया। हम दोनों वहां बैठे हैं और बैठ के वो सब लोग भी आ गए उसी घर में। और जब वो सब लोग आ गए उसी कमरे में तो बातें, महाराज जी ये बात, महाराज जी हमारा लड़का ये कर रहा और लड़का ऐसा हो जाए और नहीं हमारी बेटी की शादी हो जाए, और महाराज जी थोड़ा सा अभी आर्थिक संकट, ये ही संसार की बातें हैं, ये होती रहीं। अब महाराज जी ने कहा कि ठीक है, अब इस पे दया करो, यानी हम पे कहा जीवन बाबा के लिए कि मुझ पे दया करो और मैं सो जाऊं।
वो लोग बोले कि महाराज जी जाना नहीं, आप यहीं लेटना, ऐसा नहीं हमने सुना है कि आप भाग जाते हो। महाराज जी कहते कुछ नहीं है, महाराज जी मुस्कुराते हैं। बातें होती रहीं, फिर वो लोग चले गए। तो मकान मालिक जो था ना, जिसके यहाँ मेजबान जो था, ये कहें मेजबान, वो बहुत चालाक था। उसने बाहर से कुंडी लगा के ताला डाल दिया कि अब देखें कहाँ से, अब तो अब तो रहेंगे ही रात में यहाँ पे। आधी रात के लगभग हो गई थी। थोड़ी देर में वो लोग भी सो गए, वहाँ अपने गए। और जब हम लोगों को ये लगा कि ये सब सो गए हैं, तो हमने हमने क्या किया, महाराज जी ने पहले कहा कि देख, तो हमने दरवाज़ा जैसे ही ऐसे किया, दरवाज़ा बाहर से बंद। महाराज जी ने कहा अरे यहीं लेटा रहेगा, चलना है, हमारा कोई इंतजार कर रहा है। तो मैंने कहा अब महाराज जी कैसे चलोगे, अब तो यहीं पर रात काटनी पड़ेगी, सुबह उठेंगे। नहीं नहीं नहीं, जो पीछे कमरे की जो खिड़की थी तो वो खुली थी हवा के आने जाने के लिए। महाराज जी बोले ऐसा कर, मैं धोती पकड़ा देता हूँ और तू ऊपर से पकड़ ले, मैं उतर जाता हूँ। अब उन्होंने धोती उतारी, धोती जंगले में डाल दी। महाराज जी अपने ली और सर से नीचे आ गई। अब वो नीचे से कहे तू भी आ जल्दी से, आ जा, ऐसे ही उतरा। अब क्या करें, मेरे मन में आएगा अब धोती छोड़ देंगे, <laughs> अब इसमें बांधें या कोई पकड़े, पकड़ने वाला तो कोई है नहीं। अब कहे आ नीचे। अब जैसे ही वो कहते हैं, और अब हमें बड़ी परेशानी। फिर हमने सोचा क्या किया कि उसमें जो दीवार थी ना, उसमें खंदके से थे, हमने अपनी धोती पहले डाल दी, फिर धीमे धीमे खनके से वो नीचे उतर आए और थोड़ी जब ऊंचाई रह गई तो हमने छलांग मार दी। मैं नीचे आया, धम, और धम जैसे ही हुई सोलो वो जाग गए। जैसे ही जागे उन्होंने देखा, महाराज जी ने कहा भागो, और महाराज जी ने इतना कहा वो भागने लगे। अब हमने अपनी धोती लपेटी और धोती लपेट के दो एक हाथ में धोती और महाराज जी के पीछे भागते भागते जा रहे हैं। पीछे से वे लोग भाग रहे हैं, बोले पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब वो ऐसे कह रहे हैं जैसे पकड़ो पकड़ो, जैसे चोरी करके भाग रहे हो। उसमें से एक कहता हमें मालूम था महाराज जी चले जाएंगे, हमने कमरा बंद कर दिया था, फिर भी महाराज जी जा रहे हैं। और अब जहां अंतर्यामी भाग रहा है तो आम आदमी कैसे पकड़ लेगा भाई। हम लोग काफी दूर, फिर वो लौट गए। हम लोग थोड़े से आगे सस्ताए, और सस्ताए तो एक अंधेरा सा था उस समय, आधी रात से ज्यादा का वक्त था, और एक झोपड़ी दिखाई पड़ती है, दीपक उसमें टिमटिमा रहा है। हम जब वहां पहुंचे तो कि अम्मा खाना रखे बैठी और बैठी हैं।
अब जैसे ही हम लोग पहुंचे, बोले बाबा अब तुम नहीं आते तो हम आज खाना खाते ही नहीं, आज हमने तो जो ठान ली थी कि हम खाए ही नहीं, चलो तुम आए हो नहीं, हम कब तक तुम्हें बुलाए रही हो, तुम आत नहीं, हमने सोची अब खाए नहीं कहते। अरे भैया कहते नॉन स्टॉप, कहते ना एकदम बिना कहे सुने, कोई स्वागत नहीं, कोई सत्कार नहीं, कोई नमस्ते नहीं, कोई राम राम नहीं। और बुढ़िया देने लगी उपदेश, अब बैठ खाना खाओ जल्दी से, भूख लगी बहुत तेज। महाराज जी ने तुरंत रोटी उठाई, चटनी थी, चटनी रखी और खाने लगे। उसी में से हमें पकड़ा दी, हम भी खाने लगे। और उनकी रोटी फिर बुढ़िया ने जब भोजन कर लिया तब महाराज जी ने कहा अब चले। तो बुढ़िया ने कहा ठहरो अभी जाना, सुबह हो जाने दो। महाराज जी ने कहा नहीं नहीं हमको जाना है। और मौध्यारे कहते हैं ना, ब्रह्म मुहूर्त होता है ना, न तो दिन हो पाता है और न ही रात पूरी तरह से जा पाती है। तो उस मौध्यारे में दोनों लोग वहां से निकल जाते हैं। जीवन बाबा कहते हैं कि ऐसा समर्पण हो तो बाबा आज भी दया करते हैं। क्यों? उन्हें क्या मालूम था, रोटी बना के बैठ गई और ये कहा जब तक आ नहीं जाएंगे महाराज जी तब तक मैं रोटी नहीं खाऊंगी। है ना अनशन? समर्पण अगर आपका है, आज भी है, तो महाराज जी कृपा करने को मजबूर हो जाते। देखिए नदी से नहाए, फिर वहां पहुंचे जाके कमरे में बंद हो गया, बाहर से ताला लग गया, महाराज जी चोरों की तरह उतरे, है ना, फिर भागे, जिनके साथ बैठे थे भागे। और भागने में तो महाराज जी बहुत बड़े एक्सपर्ट है ना, पता है ना आपको। कुंभ मेले में जब गए थे करपात्री जी के आश्रम में, तो करपात्री जी से कहा, करपात्री जी ने कहा था कि आज शाम को बहुत बढ़िया रासलीला होगी, महाराज जी आप रुकें। महाराज जी ने रुकेंगे। और महाराज जी से उन्होंने करपात्री जी ने कहा अभी हम आ रहे भैया, देखे रहे ना महाराज जी भागने में बहुत एक्सपर्ट है। और जैसे ही करपात्री जी इधर हुए और <laughs> बाबा एकदम गाड़ी में बैठ के और भाग दिए थे। तो भागने में बहुत एक्सपर्ट है। अगर समर्पण में कमी हुई तो भाग जाएंगे, और अगर श्रद्धा और विश्वास बना रहा, समर्पण है ना, तो उनकी मजबूरी है, मजबूर कर देंगे ना हम भाई। कई लोग, मैं एक आज ऑन रिकॉर्ड में बताता हूँ, कानपुर में एक संजू भैया हैं, वो सुंदरकांड कहते हैं। हम जब उनसे, हमारी उनसे मुलाकात हुई तो हमने कहा भाई, बोले हम जब सुंदरकांड करते तो महाराज जी आते हैं।
तो मैं तो महाराज जी अपने शब्दों में बता रहा हूँ, उन्होंने कहा बड़ऊ को आन पत्त है। हमने कौन बड़ऊ? बोले अपने बड़ऊ महाराज जी। तो मैं समझा वो अपने देहाती भाषा में बड़ऊ यानी अपने घर के मालिक है ना। तो मेरे ये दो तीन बातें याद आ गई, इसलिए मैंने आपको बता दी। आप अगर समर्पित हैं तो महाराज जी आपके साथ हैं। चल पड़े। राम।